वेल्कम टो माई न्यू ब्लोग नए ब्लोग में आप सभी का स्वागत है और गाइस आज हम जा रहे हैं किसी दार्शनिकिस्तान पर गूमने चोथ का बरवड़ा और यह है अमर आज का टिकेट और हम कर रहे हैं ट्रेन का इंतजार तो हम जाने वाले हैं दयोदे एक्सप्रे स्वेड़ प्रेकस आने वाली है फिर चलेंगे अपंद मेरे साथ जा रही है विकाष दो ग्यू Osman तो गाइस हमारी ट्रेन आगी है और दियोगा हम दोर तो गाइस ट्रेन आ चुकी है तो गाइस महाजूपूर ट्रेन रुकि वही है तो हम थोड़ा सा ओक्सिजन ले लेते हैं बार निकल के और फिर अगला स्टोप पे चोथ का बरवडा और बस हम वही जा रहे हैं तो गाइस यह जाता है अब इसका ना अलग इंजन आ जाएगा इसका पीछे का डिबबा हो गया है तो गाइस हम उद्र चुके हैं चोथ का बरवडा इस्टेशन पर और अब चलते हैं तो गाइस बाइबाए केने का टाइम आए ड्रेन को तो गाइज यह है इस्टेशन से मंदिर जाने का रस्ता और दो किलोमेटर दूर है मंदिर यहां से इस्टेशन के बाहर पहुंचते हैं हम को देखो किती मस्त सी डिजाइन में पेंटिंग मिली देखने के तो गाइज देखो किती मस्त पेंटिंग बना रिखिए कि अब चलते हैं हम मंदिर की तरफ यह वाला रस्ता है इस रस्ते से हम जा रहे हैं और दो डेड़ किलोमेटर का सारा रस्ता है फिर मंदिर आ जाएगा तो चलो बने रहो आप वीडियो में तो गैस देखो यह लिखा हुआ है स्री चोथ माता मार्ग और यह तीर का निशान इदर की तरफ हो रहा है वापन चलेंगे इस वाली गंडी में तो गैस वह रहा मंदिर और यहां पर लिखा हुआ है मंदिर का रास्ता तो अपन को इदर करना है टान चलो तो गैस देखो यहां पर लिखा हुआ है मंदिर में पूजा परशाद फूल माला ले जाना वर्जित है मना है क्यों तो गैस कुछ ना कुछ इसका भी रिजन होग चलो चलते हैं तो गाइज यह है सिक्सेंस होटल जिसमें विक्की कोसल और केटना की शादी हुई थी किसी टाइम पर यह वाला होटल देख लो आप और सूरत देवो माते पर है पर कोई बात नहीं है यह है वो होटल गाइज इधर तो है होटल और सामने देखो मंदीर का व्य इस टाइप का कुछ मंदीर है और अपन को चलना है महाँ पर तो चलो बिना देर की हुए चलते हैं तो गाइस हम जा रहे हैं पेदल पेदल तो गाइस मंदीर से कुछ ही कदम दूर हैं हम और बस पहुंचने ही वाले हैं परशाद और साद हम लोगों ने ले ली और अपना बिना देर की हुए चल चलते हैं रोड़ी बहुत सीडियां अभी बहुत सारा सफर है सीडियां भी तरह करनी है तो चलो तो गाइस कुछ अगी भी ये दुकाने इस टाइप की तो गाइस हम पहुंच चुके हैं माता जी के मंदीर के मुख्य दरवाजे पर और दरवाजे से कुछ सेडियां ऊपर जाएंगे और फिर मंदीर का नजारत दिखाएंगे और सास में ही माता जी के भी आपको दर्शक कराएंगे तो चल कि देखो किती प्यारी डिजाइन लग रही है चलो आप चलते हैं और तो गाइस मंदीर जा रहे थे और बालाजी महराज की दरशन हो गए बीच में इस वाले दरवाजे से होते हुए है पंचा लेंगे मंदीर में यहां पर तो लग रहा है गेट तो अपने इदर से कट मारेंगे तो पूरे मंदीर में ऐसा टीन सेट लगा हुआ है मतलब तो गाइस मंदीर श्री चोट माता ट्रस्ट आपका हार दीक अभी नंदन करता है तो गाइस दोगे यहां पर क्या लिख भी है और अब चलते हैं यह दान पेटी आप चाहें तो जितना दान देना चाहिए दे सकते हैं मंदीर निर्बान के लिए तो यह सारी चीडिया चड़के आप उनको जाना है उपर मंदीर में तो गाइस सीडिया चड़ रहे थे और बीच में को मंदीर देखने को मिला हमें तो आपन चलते हैं सीधा इस्टार्ट तो गइड़के कि नहीं यहां पर पाने पेने की विवस्ता भी है और साथ मैं बैठने की विवस्ता भी है और देख़ों यहां से वह यह होटल अपन देखके आहे थे कैसा लग रहा है देखों और उपर चलते उपर से ओवर मुस्त नजारे देखने को मिलेगे चलो आई है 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 तो बैद मैंने इस पक्सी की सारी एरकते केप्चर कर ली है है तो कैश्य मंदिर पहुचने वाले हैं बस थोड़ी देर मैं जाने करें देखो यहासर वियू दिखाता हूं मैं आपको सलो उपर से दिख्छा दूँ हैज़ों गया चलो जाए अभी देह हम इसको यह अधो कि हम पहुंच हैं मंदर यह開ained मंदर जाहां बाहर से दिख रहता न वह और फिर हम चलते हैं उपर आपको देखो यहां से कुछ इस टैप का व्यू दिखता है लिए इस रस्ते जाया थै पानि यह वाला रस्ते ने यह वाला रस्ता इस से आथ है तो गैस बहुत थकान हो रही है और वह रहा होटन और यह रहा तलाव चलो अब चलते हैं उपर तो गैस यहां पर लिखा हुआ है महिला पुरुष तो अपन पुरुष वाली लाइन में से चलेंगे इधर से और तो इस आपने यही पर खोल लिए और यहारक देते हैं चलो अब आजा अज़ा आज़ा है तो गैस ताइम देख लो खड़े ग्यारा होगे अगर आज़ा है की अगर जाए तो वैस देखो मंदीर की सीड़े किती वाइट वाइट हो रही है मस्त और चलो हम चलते हैं तो वैस आखिरकार हम मंदीर पहुंची गए और यह मंदीर इतना अब्भव यह मंदीर है यह काफी मस्त और यह ना यहां के जो सासक थे भीम सिंग उन्हों के द्वारा बनाए गया था है मंदीर के अंदर का भी दरश्चे दिखाई देते हैं आपको महतारानी के दरश्चन करा देते हैं चलो मंदीर के घंटी हुआ करते हैं तरहां करते हैं करते हैं करते हैं मंदीर का सबसे शांदार गलिया रहा है यह वाला किता प्यारा लग रहा है और आज हमें नसीब से करते हैं माता कि आरती में खड़े होने का सुभा गी मिला रुद बड़े बात हैं तो गाइस लास्ट बार में यहां से व्यू दिखा देता हूं आपको देखो निश्टैप कर दिए हैं जस सामने हैं ताना तो गाइस देखो यार यहां पर कितनी मुस्त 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 बड़े ने बनी लिए हैं तो गाइस देखो क्या तगड़ा वर्क किया गया है देखो अभी काम चल्ड़ा है थोड़ा बहुत वाउट आपको देखो यहां से कुछी स्टैपस भी दिखता है कुका है दोल कुटर कुटर देखा हुआ है यहां कि आसा है प्रच्फ निंग से लिए करेंगे जोड़। तो गाइस यहार यहार पर कितनी मस्मस डिजाइने बनी लिए पर दिजाइन के साथ आपको नजारे के लिए लिए तो गाइस आज मैंने चोद का बरवडा माता जी के दर्शन कर आए आपको अगर अच्छा लगा हूँ तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब थैंक्स को बाचिंग मिलते एक लिए ब्लोब में तब तक के लिए बबाए